Hello hey guys, welcome back. Today is June thirty और थर्सडे के newspaper में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल है उसके बारे में बात करेंगे। इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं और एडिटोरियल देखते हैं, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल्स आज आए हुए हैं, जैसे कि हमने डिस्कस करना है कुछ कुछ चीज़ें हैं जी एस टी के बारे में डिस्कस करेंगे, कुछ कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आई हुई हैं अबाउट the N I A, तो इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे ताकि दोबारा से इसको और ज़्यादा करने की या फिर कुछ और देखने की ज़रूरत ना पड़े। सो, इसमें सबसे पहली जो न्यूज़ है उसमें देखिए ना, यहाँ पे वही सेम पॉलिटिक्स से रिलेटेड जी एस टू या फिर पॉलिटी, अगर हमने पॉलिटी से या कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेट करना हो अपने सिलेबस के साथ में कैसे करना है। सबसे पहली चीज़, Uddhav resigns after Supreme Court denies stays on the floor test. ठीक है जी, जब ये उद्धव ने रिज़ाइन कर दिया उसका रीज़न क्या था, जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने डिनाई कर दिया कि भाई हम स्टे नहीं लगाएंगे फ्लोर टेस्ट पे। अभी जो फ्लोर टेस्ट है इसका मतलब क्या है, ठीक है, सबसे पहले फ्लोर टेस्ट का मतलब समझते हैं। पहले क्या होता था, जो गवर्नर है वो अपनी ही डिस्क्रिशनरी पावर पे, बड़े ध्यान से सुनना, पहले क्या होता था कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आई उस जजमेंट से पहले क्या होता था, फ्लोर टेस्ट से पहले कि गवर्नर अपनी ही डिस्क्रिशन पे बोल देता था कि आई कम टू नो कि भाई जो सी एम है उसने मेजॉरिटी है जो वो लूज़ कर दी है। अगर मेजॉरिटी लोस्ट हो चुकी है सी एम की तो वो कहता था कि इसको अब रिज़ाइन करना पड़ेगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आपको कैसे पता चला कि उसकी मेजॉरिटी नहीं है, वो तो तब पता चलेगा कि जब आप हाथ खड़े करवाओगे किसके, जो एम एल एज हैं या फिर एम पीज़ हैं, जब वो बोलेंगे कि भाई हाँ भी हम इनके साथ नहीं है या फिर हम इनके साथ हैं। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्सेप्ट दिया किसका, फ्लोर टेस्ट का, और हमें फ्लोर टेस्ट के बारे में पता चलता है भाई यहाँ से। फ्लोर टेस्ट का मतलब है कि भाई आपने फ्लोर टेस्ट का मतलब ऐसा नहीं कि कोई फ्लोर पे जाके टेस्ट हो जाएगा, उसका मतलब है कि जब भी <clears throat> यहाँ पे आपको पता होगा कि जो गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र है उन्होंने जो सेशन है उसको, स्पेशल सेशन उसको कन्वीन किया और उसका टॉपिक भी उन्होंने बताया, टॉपिक क्या है, फ्लोर टेस्ट। फ्लोर टेस्ट का माने कि वहाँ पे वोटिंग करवाई जाएगी कि कौन सा बंदा इस पार्टी के इस इंसान के साथ में है और कौन सा बंदा इस पार्टी के इस इंसान के साथ में नहीं है। सो, यहाँ पे हम अगर हम बात करते हैं, सो उद्धव ने रिज़ाइन कर दिया जब सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ फ्लोर टेस्ट पे स्टे लगाने से मना कर दिया, because ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है, इस पे स्टे लगाना मुश्किल था। नंबर टू, अगर हम न्यूज़ की बात करते हैं, this is related to G S three, ये जी एस थ्री से रिलेटेड है और ये क्या है, जी एस टी से रिलेटेड है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। अब यहाँ पे कुछ ऐसे हाउस होल्ड आइटम्स है जिनको महंगा कर दिया सरकार ने, सरकार ने जिस पे जो टैक्स है वो ज़्यादा लगा दिया। देखिए सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, नाइव्स हो गए, स्पून हो गए, फॉक्स हो गए, ठीक है, लेडल्स हो गए, इस पे पहले twelve percent G S T था, अभी कितना लगेगा, eighteen percent. L E D lamps पे पहले ट्वेल्व था, अभी कितना हो गया, एटीन हो गया। वाटर पंप्स हो गए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको दोबारा से फिर डिस्कस करेंगे, ये इंपॉर्टेंट एक पार्ट बन जाता है। इस पर ट्वेल्व था, अभी कितना हो गया, एटीन हो गया। सोलर वाटर हीटर और सिस्टम पे पहले फाइव था, अभी ट्वेल्व हो गया। फिर अगर हम बात करते हैं डायरी मशीनरी पे, वो ट्वेल्व था, वो एटीन हो गया। फिर रेलवे, मेट्रो, ये जो चीज़ है, वर्क कॉन्ट्रैक्ट फॉर रोड, इस पे भी ट्वेल्व था, एटीन हो गया।
ठीक है जी। फिर उसके बाद में स्टॉमी अप्लायंसेस पे ट्वेल्व परसेंट था, इस पर फाइव कर दिया। ऑर्थोपेडिक अप्लायंस और स्प्लिंट्स एंड फ्रैक्चर्स पे ट्वेल्व था, इस पे फाइव कर दिया। लेकिन जो हाउस होल्ड आइटम्स हैं इस पे जो चीज़ है वो इंक्रीज़ करती हुई हमें गवर्नमेंट दिखाई देती है, जिसकी वजह से ऑब्वियसली जो प्राइस है इसका वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाएगा। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन पैदा होता है कि एक साइड पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर रही है, मतलब जो महंगाई है उसको कंट्रोल कर रही है, उसको डिक्रीज़ करना चाहती है, और उसके लिए आर बी आई को बोलती है कि भाई जो आपकी पॉलिसी रेट्स है उसको कंट्रोल करना चाहिए। उस पॉलिसी रेट्स को क्या करेगी, इंक्रीज़ कर रही है। हमने काफ़ी बार डिस्कस किया पॉलिसी रेट्स। एग्जांपल अगर हम यहाँ पे एक एग्जांपल ले, रेपो रेट हो गया, बैंक रेट हो गया, ठीक है, सी आर आर हो गया, फिर उसके बाद में एस एल आर हो गया। हर एक पॉलिसी रेट को क्या कर देती है आर बी आई, इंक्रीज़ कर देती है, जिससे जो इंटरेस्ट रेट है, मतलब जो लोन पे इंटरेस्ट लगता है वो महंगा हो जाता है, लोन महंगा मिलता है लोगों को। लेकिन उसकी मतलब ये चीज़ करने के बावजूद अब यहाँ पे आप क्या करते हो, इंटरेस्ट रेट जब इंक्रीज़ हो जाता है जी तो मनी सप्लाई क्या हो जाती है, डिक्रीज़ हो जाती है, जिसकी वजह से inflation can be control, inflation may or may be control. लेकिन यहाँ पे तो एक नए ही प्रोडक्ट देखने को मिल रहा है कि भाई एक साइड से आप इन्फ्लेशन कम कर रहे हो और दूसरे साइड से खुद ही प्राइस इंक्रीज़ कर रहे हो। तो इसमें कुछ खास समझ नहीं आई बात। चलो कोई बात नहीं, अब जी एस टी के बारे में देखते हैं कि ये चीज़ की कभी की कैसे है और कहाँ पे की है। ये जो चीज़ है इसको करने का पूरा पूरा जो हक लिखा हुआ है जी एस टी के अंदर, वो लिखा हुआ है जी एस टी काउंसिल में। सो जी एस टी काउंसिल की अगर हम बात करते हैं तो जी एस टी काउंसिल आई थी, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और ये टू सेवेंटी नाइन ए के अंडर आती है। टू सेवेंटी नाइन ए के अंडर आती है और ये रिकमेंडेशन देती है to the union and the state government on issues related to G S T. जो जी एस टी काउंसिल है उसको चेयर करता है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर और अदर मेंबर्स, जैसे कि यूनियन स्टेट मिनिस्टर हो गए of revenue of finance and minister in charge of finance और taxation of all the states. इस ये इसको कंसीडर किया जाता है एज अ फेडरल बॉडी, ठीक है, जहाँ पे दोनों सेंटर और state get the and the states get due representation. फिर उसके बाद में हर एक डिसीजन है जो वो जी एस टी का लिया जाता है मीटिंग में और मेजॉरिटी वोटिंग से लिया जाता है, और वो majority voting not less than three by fourth होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें जो सेंट्रल गवर्नमेंट की वोट है वो वन बाई थ्री रहती है और स्टेट गवर्नमेंट की जो वोट्स हैं वो उसकी जो वेटेज है वो टू बाई थ्री रहती है। दोनों की वेटेज को मिला के वो जो <clears throat> meeting में मेजॉरिटी है वो थ्री बाई फोर्थ कम से कम बननी चाहिए। इससे ज़्यादा बनेगी तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कम से कम थ्री बाई फोर्थ की जो मेजॉरिटी है वो बननी चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि उदयपुर में एक बड़ी डेंजरस जो यहाँ पे एक केस होता है, उसमें क्या था, सबसे पहले उन्होंने कि भाई वो एंटर होते हैं टेलर की शॉप में। अब यहाँ पे सपोज करके चलते हैं कि यहाँ पे बंदा टेलर है और ये टेलर की शॉप में बंदा काम कर रहा है, उसकी शॉप में जाके दो इंसान जाते हैं ए और बी। अब ये दो लोग जाके वहाँ पे इंसानों की तरह तो नहीं काम कर रहे, लेकिन ये तो अब ये यहाँ पे अंदर जाके उसका गला ही काट देते हैं। और उसका रीज़न क्या था कि उसने किसी फेसबुक पोस्ट है, जो जो फेसबुक पोस्ट है उसको पता नहीं लाइक कर दिया, पता नहीं उसमें सपोर्ट कर दी किसी बंदे की, तो उन्होंने बोला कि भाई हम तुम्हें मारने आएंगे। अब उसके बाद में ये जो इंसान है कन्हैया कुमार या कन्हैया लाल जो भी है, कन्हैया लाल तेली, अब ये जो कन्हैया लाल जी हैं इन्होंने क्या बोला कि भाई पुलिस से बोला कि भाई मुझे सपोर्ट करो या फिर मुझे सिक्योरिटी दो, लेकिन ऑब्वियसली डिनाइड, ठीक है जी, क्योंकि सिस्टम उस तरह का है। तो उस चीज़ को देखते हुए भाई उन्होंने मर्डर कर दिया वहाँ पे आके और उन्होंने गला ही काट दिया। ये बहुत ही एक बोल सकते हैं कि खतरनाक लेवल की चीज़ है, और तो क्या ही है। तो अब यहाँ पे ये जो केस है ये एन आई ए के पास चला गया है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, क्योंकि जो इसकी रूट्स हैं, जो जो दो लोग पकड़े गए जिन्होंने ये चीज़ की थी, उसकी जो रूट्स हैं वो एक बंदा उसमें से टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन में पाकिस्तान गया था और आज भी कराची में कुछ लोगों के साथ में कॉन्टैक्ट में था। और कॉन्टैक्ट में होने के साथ साथ में यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि ये पाकिस्तान बेस्ड आउटफिट है एक दावत ए इस्लामी में भी उन्होंने ये जो प्रोसेस है वो करवाया हो। तो अभी हमें एन आई ए के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। पहली चीज़, एन आई ए कॉन्स्टिट्यूट होता है टू थाउजेंड एट में। ये एक सेंट्रल एजेंसी है to investigate and prosecute offences. ये अफेक्ट करती है sovereignty, security and integrity of the India. मतलब प्रोसिक्यूट ऑफेंसेस, कौन कौन से ऑफेंसेस को कि अगर कोई इफेक्ट कर रहा है sovereignty, security and integrity of India को, सिक्योरिटी ऑफ स्टेट को, friendly relation with the foreign states को। ये अगेंस्ट है कि अगर मतलब आपकी हमारी कंट्री की कोई ऑफेंस अगर कोई करता है एटॉमिक और न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ में, उसके लिए ये काम करती है। अगर कोई स्मगलिंग कर रहा है high quality counterfeit Indian currency को, वे यही काम करेगी। ये इंप्लीमेंट करती है इंटरनेशनल ट्रीटीज़ है ना, agreements, conventions, resolutions of the United Nations को। इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि कॉम्बाट करना है टेरर इन इंडिया, और ये एक्ट करती है as the central counter terrorism law और इन्फोर्समेंट एजेंसी है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में और इसकी खुद की कुछ ब्रांचेस भी हैं। डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं, नहीं ये दोबारा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब नीड क्या था, जो टेररिस्ट इंसिडेंट्स हैं वो फाउंड हुआ to be complex inter state और इंटरनेशनल लिंकेजेस होते थे। जहाँ पे अगर इंटर स्टेट रहता था तो पंजाब में तो पंजाब की गवर्नमेंट का ही रहेगा लॉ एंड ऑर्डर, हिमाचल में किसी और का रहेगा, यू पी में किसी और का, हरियाणा में किसी और का, तो वहाँ पे प्रॉब्लम आती थी। तो इंटर स्टेट में जितने भी क्राइम्स होते थे उसमें जो पुलिस है वो अपना अच्छे वे से काम नहीं कर पाती थी। अब एन आई ए करती है। ये जो एजेंसी है at the centre level was created for investigation of offences related to जैसे टेररिज्म हो गया या फिर अदर एक्ट पोस्ट हो गए, जैसे कि मुंबई टेरर अटैक्स हो गए टू थाउजेंड एट के।
इसका मैंडेट क्या है? ये इसका मैंडेट है कि जो cases assigned to the N I A by the central government, जो केस सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनको दे दिया और ये जो जो कि section six of N I A act के साथ में जाता है। जो इन्वेस्टिगेशन ऑफ the cases है वो डन करता है एजेंसी इंडिपेंडेंटली, और जो इन्वेस्टिगेशन के बाद में ये जो केसेस है वो प्लेस किए जाते हैं एन आई ए के स्पेशल कोर्ट में। मतलब कोई नॉर्मल कोर्ट में नहीं, एन आई ए के एक स्पेशल कोर्ट है, वहाँ पे ये जो केस है वो जाते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं फॉर प्रोसिक्यूटिंग the accused, अगर किसी ने अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में पार्ट पार्टिसिपेट किया है तो उसको भी एन आई ए अपने अंदर, मतलब उसके एक्ट के अंदर लिखा हुआ है कि वो एन आई ए खुद से उसको उठा के लेके जा सकता है। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि ये एम्पावर्ड है to deal with the terror related crimes, जितने भी टेरर रिलेटेड क्राइम्स हैं अक्रॉस the states जा रहे हैं without special permission from the states. कोई भी सपोज करके चलते टेरर रिलेटेड क्राइम हुआ और वहाँ पे <clears throat> किसी स्टेट में और में होता है और वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर तो स्टेट का काम है, लेकिन आपने इस चीज़ को याद रखना है यहाँ पे कि वो स्टेट की परमिशन के बिना भी वहाँ पे जाके काम कर सकता है। अगर हम बात करते हैं स्मगलिंग एंड टेरर फंडिंग की, जो amendment to the N I A act है उसने क्या किया था कि अगर कोई स्मगलिंग कर रहा है high quality counterfeit Indian currency में under the definition of terrorist act, उसको भी पकड़ के लेके जाया जाएगा। ये कर्ब करती है टेरर फंडिंग और फेक करेंसी को भी, और ये जो सेल है वो मेंटेन करता है database of terror financing and cases of fake Indian currency notes हो गए। अगर हम और भी इसको डिटेल में देखें तो जो इसका स्पेशल सेल है वो वेरीफाई करता है बैंक अकाउंट्स को, सस्पेक्ट्स को, जो कि लिंक्ड रहते हैं किससे, नक्सलाइट ग्रुप से। और जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है वो रिव्यू करती है किस चीज़ को, यहाँ पे man power, financial and infrastructure requirement of the N I A from time to time. मतलब कितनी उनको मैन पावर की ज़रूरत है, कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है, टाइम टू टाइम कौन देखेगा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यहाँ पे देखती है। So ministry of home affairs एक ऐसी अथॉरिटी है जो कि इस चीज़ को देखती है और इस चीज़ में काम करती है। ठीक है जी, तो इस चीज़ में काम करने वाली मिनिस्ट्री कौन होगी, ministry of home affairs. So ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी एन आई ए के लिए। लेकिन एन आई ए में एक रीसेंट अमेंडमेंट हुआ, ठीक है, मैंने अभी आपको यही बताया था कि आप स्क्रीनशॉट ले लेना, आपको दोबारा से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस रीसेंट अमेंडमेंट में हमें पता चला कि जो एन आई ए बिल दो हज़ार उन्नीस है वो पेश किया गया था और उसने जो रीजनल एक्ट है दो हज़ार आठ का उसको क्या किया था, रिप्लेस कर दिया था, मतलब उसमें कुछ अमेंडमेंट कर दी। तो ये जो बिल है उसने अलाउ किया एन आई ए को कि वो इन्वेस्टिगेट कर सकती है, जैसे कि ऑफेंसेस हो गई ह्यूमन ट्रैफिकिंग से रिलेटेड, ठीक है, काउंटरफेट करेंसी और बैंक नोट से रिलेटेड, मैन्युफैक्चर और सेल ऑफ प्रोहिबिटेड आर्म्स हो गया, साइबर टेररिज्म हो गया, एक्सप्लोजिव सब्सटेंसेज एक्ट हो गया। और ये जो ज्यूरिसडिक्शन था एन आई ए का उसमें क्या था, जो ऑफिसर्स थे एन आई ए के उनके पास सेम पावर है जैसे पुलिस अदर पुलिस ऑफिसर्स के साथ में होती है in relation to the investigation of such offences. जो officers of the N I A हैं उनके पास will have the power to investigate scheduled offences committed outside India. Scheduled offences कौन से होते हैं, अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, शेड्यूल्ड ऑफेंसेस होते हैं जो कि एन आई ए के शेड्यूल में लिखे रहते हैं, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो डायरेक्ट कर सकती है एन आई ए को कि वो इन्वेस्टिगेट करे कुछ केसेस को as if the offence has been committed in India.
और जो स्पेशल कोर्ट है वो बनती है न्यू दिल्ली में, will have the jurisdiction over all these cases. I hope आपको एन आई ए है जो वो डिटेल में समझ में आया होगा, तो इसको दोबारा दोबारा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और आपको ये चीज़ों को याद रखना है, एन आई ए प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नेक्स्ट जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है वो है ब्लेयरिंग रेट। जो चीज़ हमने अभी डिस्कस की कि ये इस्लामिक फेथ हो गया या हिंदू फेथ हो गया या हिंदुत्व हो गया या इस्लामिक इस्लामिसिज्म हो गया, इन चीज़ों को बढ़ते हुए देख के यहाँ पे बोला गया है, वो सेम न्यूज़ को यहाँ पे डिस्कस किया गया। तो ये हमारा अभी के लिए फ़िलहाल ऊपर हमने पढ़ लिया, तो इसी वजह से कोई भी काम का नहीं है ये वाला आर्टिकल। अगर हम इस चीज़ की बात करें theatre of the absurd, theatre of the absurd में हमने देखा कि जो मोहम्मद जुबैर है, जो मोहम्मद जुबैर हैं, co founder of fact checking website A L T news. देखिए जो मोहम्मद जुबैर है वो एक को फाउंडर हैं किसके, ए एल टी न्यूज़ के। जो A L T news website है वो उसका को फाउंडर है बंदा ये मोहम्मद जुबैर। इसने ट्विटर पे काफ़ी टाइम पहले कुछ आ, मतलब डाल दिया था एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को लेकर, और उस पर्टिकुलर कम्युनिटी की जो फीलिंग्स है वो ऑब्वियसली हर्ट होती होती हैं। देखो जो फीलिंग है, अब वो फीलिंग है, अब वो शायद आपको लगता है कि यार हर्ट नहीं होगी, तो उसकी तो फीलिंग है वो तो हर्ट होगी होगी, ठीक है। किसी भी रिलीजन की किसी भी चीज़ को लेकर अगर कोई फीलिंग, अगर आप उससे छेड़खानी करोगे तो बंदा हर्ट होएगा। और इसके लिए हमारे लॉ में कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं जिसकी वजह से इस बंदे को उठा के लेके जाया गया, जिसका नाम है मोहम्मद जुबैर। अब इसने जो भी लिखा था उसको उठा के लेकर गए। अब यहाँ पे हमें क्या चीज़ पता चल, चल, चलती है कि यहाँ पे जब इनको उठा के लेकर गए तो पहली चीज़ तो इसके जो मोबाइल्स हैं या लैपटॉप्स हैं उस वो क्या थे, बिल्कुल ही फॉर्मेटेड स्टेज में मिलते हैं। और अभी रिसेंट केस में ये भी देखने को मिला जिस ट्विटर के अकाउंट ने इस बंदे की क्या की थी यहाँ पे शिकायत की थी, जिसने कंप्लेंट की थी, वो भी बंदा गायब है। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे देख रही हैं। और इसके अकाउंट में तीन महीने से कुछ पचास लाख रुपए ट्रांसफ़र हुए थे, वो भी बोला जा रहा है कि सेम अकाउंट से हुए थे मे बी या फिर डिफरेंट अकाउंट से, वो देखा जाएगा। और जिसके तहत देखा जाएगा कि इस बंदे को पकड़ के रखना है या फिर छोड़ना है, उस वे से देखते हैं बात। अब नेक्स्ट अगर हम न्यूज़ की यहाँ पे बात करते हैं वो है Zakia Jafri and the constitutional conscience. देखिए यहाँ पे ये जो आर्टिकल लिखा है वो लिखा है कल्पना कनाबिरन ने, ठीक है। तो इनके बारे में देखते हैं कि ये क्या लिखते हैं। यहाँ पे आपको पता होगा ज़ाकिया जाफरी, हमने पहले भी बात किया था कि ज़ाकिया जाफरी के जो हस्बैंड थे जिनका नाम था एहसान जाफरी, वाइफ ऑफ एहसान जाफरी हैं, जो कि वॉयलेंस हुई थी जब Feb March two thousand twenty two thousand two में गुजरात में, उस टाइम पे इनके हस्बैंड की क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। और वॉयलेंस कैसी हुई थी, कोई मोब आया था एक सोसाइटी में और मोब ने आके सब पे अटैक कर दिया था। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, पहली चीज़ तो ये जो ज़ाकिया जाफरी एहसान की जो पिटीशन थी उसको हमने क्या किया, उसको ख़त्म किया। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यार जब क्लीन चिट मिली हुई है तो अभी कुछ इस चीज़ का तुक नहीं बनता, और क्लीन चिट के बाद में ही कहते भी हमने सारा कुछ देख की तो क्लीन चिट दी होगी एस I T ने।
अब उसके बाद में यहाँ पे कुछ एक्टिविस्ट थे जो कि इनके साथ उस टाइम पे काम कर रहे थे, जैसे कि तीस्ता हो गया, तीस्ता सेतलवाड़ हो गए, ठीक है। फिर उसके बाद में अगर हम I P S अपने आर बी श्री कुमार हो गए, इस तरह के जो लोग थे इनके साथ इन्वॉल्व थे, जैसे यहाँ पे संजीव भट्ट हो गया, श्री कुमार हो गए, सेतालवाड़ हो गए, इनको भी यहाँ पे लगे हाथ पकड़ लिया जाता है, क्योंकि इनको ये लगता है कि अगर इन्होंने दोबारा से पिटीशन फाइल किया तो मे बी इन्होंने इसको क्या किया होगा, फोर्स किया होगा कि या फिर या फिर पुश किया होगा कि भाई आप पिटीशन फाइल करो, तो इनको पकड़ के लेके जाते हैं। अब इनको पकड़ना जो चीज़ है वो कहते, मतलब जो कल्पना कन्नाबिरन है ये कहते कि ये बिल्कुल गलत है, और ये वो कहते कॉन्स्टिट्यूशन कंसाइंस के खिलाफ भी है, क्योंकि इनका कुछ ऐसा नहीं था कि भी इन्होंने कुछ अभी के लिए कर दिया था। हाँ, उस टाइम पे इन्होंने उसका साथ दिया वो ठीक है, लेकिन अभी के लिए कुछ कर दिया वो ऐसा कुछ भी नहीं है। अब इस फाइट में क्या करते हैं कि कोई भी ठीक है कि उसकी कंप्लेंट को जाके वो ये लिख रहे हैं, वो कहते हैं कि इसकी कंप्लेंट को चाहे ज़ाकिया एहसान जाफरी की कंप्लेंट का जो कंप्लेंटेंट है उनको आ, मतलब ठीक है रद्द कर दिया, लेकिन जो जो उन्होंने एक वो दिखाई कि भाई किस तरह से एक होता है ना कि भाई आ, किस तरह से एक गट्स दिखाए कि भाई किसके खिलाफ खड़े होना है। सो यहाँ पे जाफरी वॉज not alone, अकेले वो नहीं, जो गुलबर्ग सोसाइटी के जितने भी लोग थे, where he lived and died, witness one of the worst mass killing in the Feb March two thousand two. अब यहाँ पे एक चीज़ सोचने वाली है कि यार फिर सी एम जो हैं उस टाइम पे सी एम थे गुजरात के, उसके खिलाफ में केस क्यों किया, उसके खिलाफ ही उस उन्हीं का नाम क्यों लिखा जा रहा है। उन्होंने यहाँ पे बोला, मैं मतलब यहाँ पे आपको कंक्लूड करके बता रहा हूँ प्रॉपर कि <clears throat> पहली चीज़ एडमिनिस्ट्रेशन का काम है लॉ एंड ऑर्डर को देखना, लॉ एंड ऑर्डर का लॉ एंड ऑर्डर को दे, देखना और उस पर काम करना पुलिस का काम है, और वो वो किसके अंदर आता है, स्टेट के अंदर आता है। और अगर आपने इतने ज़्यादा उनको राइट्स दे दिए थे, अगर आपने इतनी ज़्यादा खुल दे दी थी, खुलेआम सरेआम वो लोगों को मार रहे थे, इसी वजह से तो ये प्रॉब्लम आई होगी। तो इसी वजह से सभी के सभी लोगों पे जो है ये मर्डर के जो केसेस है वो बनाए जाने चाहिए, यहाँ पे ये चीज़ बोली जा रही है। अब यहाँ पे एक चीज़ और, वो कहते हैं कि भाई अब अगर हम एहसान जाफरी की ही बात करते हैं यहाँ पे, तो वो कहते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है। वो कहते हैं कि यार इनकाउंटर हो गए, कस्टोडियल टॉर्चर हो गए, डेथ हो गई, रेप इन कस्टडी हो गया, ये सारी की सारी राजे जो चीज़ें हैं अगर हम बात करते हैं, वो कहते हैं कि जब जब स्टेट नहीं काम करती, जब स्टेट कोई काम नहीं करती या फिर स्टेट किसी के खिलाफ काम करती है, तो वो कहते हैं कौन आगे आता है, एक्टिविस्ट आगे आता है। और अगर आप एक्टिविस्ट को यहाँ पे पहला पैराग्राफ पकड़ के लेकर जाओगे तो फिर काम कौन करेगा और वो उस पर जो चेक है वो कौन रखेगा। सो लास्टली यहाँ पे यही बोला गया है कि इन the struggle impunity जो कॉन्स्टिट्यूशन है और जुडिशरी है उसको एक अच्छे वे से काम करना चाहिए, अदरवाइज जो राइट्स हैं जो चीज़ें हैं वो एक नाम के लिए रह जाएंगी और अदरवाइज वो उसका कोई भी जो काम है वो नहीं बचेगा। यहाँ पे ये सारा का सारा एडिटोरियल में यही चीज़ लिखी गई है।
नेक्स्ट है जो वो it is related to anti defection law. Anti defection law हमने काफ़ी बार किया है, तो इसमें ऑब्वियसली ये थोड़ा सा बहुत ही ज़्यादा पॉलिटिकल एंगल दिया हुआ है, लेकिन हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से पहली चीज़ फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट है, उसके बाद में नाइनटीन एटी फाइव में इसको इंट्रोड्यूस किया गया, तो एंटी डिफेक्शन लॉ आ जाता है। और एंटी डिफेक्शन लॉ आने के बाद में उन्होंने अलाउ किया वन बाई थ्री के अगर मतलब उन्होंने बोला कि आया राम और गया राम का कॉन्सेप्ट तो हो गया ख़त्म, लेकिन अगर फिर भी कोई इंसान दूसरी पार्टी में अपने आप को लेके जाना चाहता है, सपोज़ कि ए बंदा है वो बीजेपी का है और वो जाना चाहता है बी मतलब बी पार्टी में, और मतलब बी पार्टी का मतलब कि यहाँ पे कांग्रेस में जाना चाहता है, तो ये तो गलत है, अकेला बंदा नहीं जा सकता। यहाँ पे पहले अलाउ किया वन बाई थ्री और टू बाई थ्री का मर्जर, लेकिन नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस की गई जिससे वन बाई थ्री मर्जर खत्म कर दिया गया। मतलब अगर जितने भी इलेक्टेड एमपीज़ हैं या एमएलएज हैं, सपोज करके चलते हैं अभी शिवसेना के पास में सिक्सटी एमएलएज थे, सिर्फ एग्जाम्पल है एक, तो अगर इनको किसी और पार्टी के साथ में जाना है तो टू बाई थ्री को जाना पड़ेगा, जिसका मतलब है अगर फोर्टी एमएलएज वहाँ से टूट के, एक पार्टी से टूट के दूसरी पार्टी में जाएंगे, हम उसको बोलेंगे मर्जर, और इसको एंटी डिफेक्शन के अंडर नहीं डालेंगे, उनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। ये चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है, ठीक है जी। और कि होतो होलोहन केस जो है वो भी किससे रिलेटेड है, एंटी डिफेक्शन लॉ से रिलेटेड है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी अच्छी जजमेंट दी और उसमें बोला था एंटी डिफेक्शन लॉ में कि होतो होलोहन केस में कि ठीक है कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर या फिर स्पीकर के पास पावर है इसको देखने की, लेकिन जो भी आप डिसीजन लेता है स्पीकर यहाँ पे जुडिशियल रिव्यू के, वो क्या रहेगा, अंडर रहेगा। क्लियर है बात। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। जो नेक्स्ट न्यूज़ है यहाँ पे गिग वर्कर्स हमने कल भी किया था, जो नीति आयोग ने बताया था। नीति आयोग ने बताया कि जो गिग वर्कर्स है वो पहले पच्चीस लाख होते थे कुछ, ठीक है, लेकिन अभी अड़सठ लाख गिग वर्कर्स हो चुके हैं। अभी इनमें भी ये बोला गया कि अड़तीस परसेंट ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम कर रहे हैं और बयासी पॉइंट पाँच परसेंट इनफॉर्मल इनफॉर्मल वर्कफोर्स में काम कर रहे हैं। तो गिग वर्कर्स के लिए भी एक प्रॉपर लॉज, प्रॉपर चीज़ें जो है वो होनी चाहिए। पहले वैसे गिग वर्कर्स के लिए चीज़ें तो की जा रही है, लेकिन एक प्रॉपर तरीके से और भी चीज़ें होनी चाहिए ताकि उनको भी हर एक जो बेनिफिट है वो मिल पाए। क्योंकि गिग वर्कर्स की जो जो हम बोल सकते हैं कि जो शेयर है ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में वो इंक्रीज होता हमें दिखाई देता है। सो, यहाँ पे एक डेफिनेशन के who are gig workers, gig workers होते कौन है, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है ये हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रीलिम्स मेंस दोनों। नीति आयोग ने filtered workers who fit the following categories to estimate the gig worker force, belong to any of the top hundred cities, within the age group of eighteen to forty-five, with an education level ranging between secondary school and graduation, belongs to the bottom seventy-five percentile of monthly per capita consumption expenditure और work in the non-agriculture sector। हम उन लोगों को क्या बोलते हैं यहाँ पे, गिग वर्कर्स बोल सकते हैं, ठीक है जी। सो चलिए यहाँ पे अगर हम ऑक्यूपेशन क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंगली देखते हैं, जैसे कंप्यूटिंग प्रोफेशन हो गए, आर्किटेक्ट हो गए, बिजनेस प्रोफेशन हो गए, इस तरह के लोग, ठीक है। तो आपने इस चीज़ को क्या करना है, याद रखना है। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है how Turkey made peace with Sweden and Finland joining NATO. अब यहाँ पे देखिए, अगर पहले आप लोकेशन देखिएगा और फिर आपको पता चलेगा कि स्वीडन और फिनलैंड है वो नाटो ज्वाइन क्यों करना चाहते हैं? पहली चीज़ यहाँ पे फिनलैंड है। फिनलैंड की बाउंड्री किसके साथ में लग रही है? रशिया, ठीक। तो ये ऑब्वियसली चाहेगा कि मैं क्या कर लूँ, अब नाटो ज्वाइन कर लूँ, अदरवाइज तो ये नहीं पता रशिया कल को मेरे पे अटैक कर दे। स्वीडन का भी सेम ही केस है। अब दोनों के दोनों चाहते थे कि हम नाटो ज्वाइन कर लें, लेकिन जो टर्की है वो उसने उनका जो रास्ता है वो रोका हुआ था। लेकिन अभी टर्की ने जो रिसेंटली क्या बोला कि भाई हम मैं आपके साथ हूँ, आप नाटो ज्वाइन कीजिए। अब एक चीज़ यहाँ पे हमें समझ में नहीं आ रही कि भाई टर्की रोक क्यों रहा था, Turkey why Turkey was stopping, है ना। तो टर्की क्यों अपोज कर रहा था उनकी मेंबरशिप को? वो ये बोल रहा था कि मेरे बायलेटरल रिलेशंस तो अच्छे हैं, मुझे कोई ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो कुर्दिश जो कुर्दिश पीपल के लिए स्टैंड है किसका, फिनलैंड और स्वीडन का, वो गलत है। उस स्टैंड को क्या करना चाहिए, बदल लेना चाहिए। यहाँ पे ये चीज़ बोली जा रही थी, ठीक है। सो ये लोकेशन आपको पता लगी होगी, और लोकेशन के साथ में आपने देखना है ये this is Norway, Sweden, Finland, मतलब N S F, Norway, Sweden, Finland. और नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड के बाद में आपने यहाँ पे याद रखना है this is Russia. Russia के साथ में इस्टोनिया हो गया, लातविया, लिथुआनिया, ये बेलारस, और यहाँ पे लिथुआनिया के साथ में पोलैंड। पोलैंड के साथ में भी आपने याद रखना है एक छोटा सा हिस्सा लगता है किसका, रशिया का, ये भी हिस्सा किसका है, रशिया का। क्लियर बात। तो ये चीज़ आपने प्रॉपर वे में याद रखनी है। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं नाटो के बारे में, देखिए नाटो है जो वो इसको North Atlantic Alliance is an intergovernmental military alliance है। ये फॉर्म हुआ नाइनटीन फोर्टी नाइन में, जब साइन किया वॉशिंगटन ट्रीटी को, जो कि consist of twenty nine countries from North America and Europe. और यहाँ पे अगर हम याद रखते हैं, अगर हम देखते हैं कि ये एक ऐसा अलायंस है जहाँ पे अगर किसी एक कंट्री पे अटैक कर दे तो सारी कंट्रीज मिल पे उस बंदे पे अटैक करती हैं। इसकी जो मेंबरशिप है वो ओपन है to any other European state which can follow the principles of this treaty and contribute to the security of the North Atlantic area. इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे, ब्रुसेल्स, बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट न्यूज़ है, ये बंदी हो गया था। जो नेक्स्ट न्यूज़ है it is related to ISRO. जो इसरो है वो लॉन्च करने जा रहा है थ्री सैटेलाइट्स टुडे। और यहाँ पे आ, क्या है सैटेलाइट, एक तो डी एस ई ओ जो कि सिंगापुर का अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट होएगा, न्यूसार हो गया सिंगापुर का first small commercial satellite carrying A S A R payload, और Scoob one satellite from the Nanyang Technological University. ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे, और जब इसकी डिटेल्स आएंगी तो कल को इसको डिस्कस करेंगे और डिटेल में, जब अगर डिटेल्स आएंगी भाई। अब यहाँ पे एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पे एक न्यूज़ आई है, एक स्टडी है जिसका नाम है लैंसेट स्टडी, और इस स्टडी में बताया गया है कि जो काफ़ी ज़्यादा डेथ्स हैं वो होते हैं because of speeding. अगर स्पीडिंग कंट्रोल में रहती तो हम इंडिया में twenty thousand five fifty four लोगों को बचा सकते थे। हेलमेट का यूज़ होता तो फाइव सिक्स एट थ्री और सीट बेल्ट का यूज़ होता तो थ्री टू ज़ीरो फोर को। और यू एस ए में भी same twenty two three five three, इसी तरह से चाइना में इस तरह का एक डेटा है। तो ओवर स्पीडिंग की वजह से काफ़ी लोगों की डेथ होती है, ये चीज़ बोली जा रही है लैंसेट स्टडी में। सो, ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे चेक रखना चाहिए, ये चीज़ बोली जा रही है। So of total one lakh thirty one Seven one four deaths due to road accident, speeding accounted ninety one two three nine और sixty nine point three says ministry report of two thousand twenty. Two thousand twenty की जो रिपोर्ट है यही बोल रही है कि भाई जो सिक्सटी नाइन मतलब ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट अगर रोड पे कोई डेथ होती है तो वो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट जो डेथ्स हैं वो किस वजह से होती हैं, स्पीडिंग की वजह से, ओवर स्पीडिंग की वजह से। ठीक है जी, नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। This is about the G twenty. जो जी ट्वेंटी का समिट है expected to be in Delhi. ठीक है, सो यहाँ पे जी ट्वेंटी होता क्या है वैसे हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है, लेकिन कुछ डिफरेंस रहेगा। जो जी सेवन है वो ग्रुप ऑफ सेवन है, इसका मेनली काम है पॉलिटिक्स से रिलेटेड ये काम करता है, मतलब अपने वो जो है mainly has to do with the politics. ठीक है जी, ये बना था after the first oil shock of the nineteen seventies. Economies across the world were suffering and global leaders wanted to do something about it. तो उन्होंने मिलकर क्या बनाया, जी सेवन बनाया। इसमें कनाडा हो गया, फ्रांस हो गया, Germany, Italy, Japan, U K, United States, ये इसके पार्ट है जी सेवन के। जी सेवन पहले जी एट होता था, लेकिन जी एट में से रशिया को निकाल दिया गया जब उसने एनेक्स किया किसको, क्रीमिया को। जी ट्वेंटी की अगर हम बात करते हैं, this is all about money. ये मनी है, ये एक इनफॉर्मल ग्रुप है जिसमें नाइनटीन कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन है। India is the part of G twenty. ठीक है, तो यहाँ पे इन चीज़ों को आपने याद रखना है। अच्छा, अगर आपसे कोई पूछे कि भाई Pakistan is the part of G twenty, तो आप देखिए यहाँ पे देखिए कहीं पे आपको दिख रहा है पाकिस्तान, नहीं दिख रहा, तो Pakistan is not the part of G twenty but China is the part of G twenty. ठीक है जी, नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। जो नेक्स्ट न्यूज़ है आज वो है rupee weakens past seventy nine on dollar buying by F P Is oil firms. पहली चीज़ तो जो ऑयल फर्म्स है उनको दिक्कत हो रही होगी क्योंकि जो पैसा है वो डेप्रिशिएट होता जा रहा है कि एक डॉलर अगर पहले सिक्सटी रुपीज़ का था कि सिक्सटी रुपीज़ देकर एक डॉलर मिल जाता था बाहर से ऑयल बाय करने के लिए, अभी उसी एक डॉलर को लेने के लिए जो इंडियन ऑयल कंपनीज हैं उनको सेवेंटी नाइन रुपीज़ पे करने पड़ते हैं। तो ऑब्वियसली उनके लिए तो तेल महंगा होता जा रहा है और रूपी भी वीकन होता जा रहा है, क्योंकि मैंने कल भी आपको बताया था फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स मतलब एफ पी आईज जो हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है वो जो बाहर जाती जा रही है। जो भी लोग यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, सपोज यहाँ पे ये इंडिया है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आनी स्टार्ट होगी, डॉलर्स आने यहाँ पे स्टार्ट हो गए, तो डॉलर्स पहले किसी भी बैंक को दिए जाएंगे या आर बी आई को, और पैसे रुपीज़ लिए जाएंगे क्योंकि रुपीज़ में ही आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। तो डॉलर हमारी हमारे पास आ गए हमारी मार्केट में। अब ये जो लोग हैं ये क्या करेंगे, अगर यहाँ से वापस जाएँ तो रुपीज़ है जो इनके तो बाहर जाके कुछ काम के नहीं है, रुपीज़ यहीं पे डाल के जाएंगे इंडिया की मार्केट में, और जो डॉलर्स है वो लेके जाएंगे। डॉलर्स लेके जाएंगे, इसका मतलब क्या है, जो सप्लाई है डॉलर की वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज, डिमांड उसी हिसाब से इंक्रीज़ हो जाएगी, तो इसका जो प्राइस है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा, मतलब इसमें क्या हम बोल सकते हैं, अप्रिशिएट हो जाएगा dollar. On the other hand जो रुपीज़ है उसकी जो सप्लाई है इंक्रीज़ हो जाएगी क्योंकि वो भी यहाँ पे रुपीज़ डाल के चले गए, और जो डिमांड है वो तो डिक्रीज़ ही है, उसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, डेप्रिशिएट होता आपको नजर आएगा।
ठीक है, तो ये चीज़ आपने यहाँ पे याद रखनी है। और मोर ओवर जो हमने पहले पढ़ा था पहली पेज पे, जो जी एस टी है वो लगा दिया गया है पंप सेट पे, तो वो अफेक्ट करेगा फार्म सेक्टर को। तो जी एस टी बढ़ाया, पहले ट्वेल्व था, अभी कितना कर दिया, एटीन परसेंट यहाँ पे जी एस टी करते हुए हम दिखाई दे रहे हैं। So this is all about के भाई जो थर्टीएथ जो जून के newspaper में आया हुआ है। कल के newspaper के लिए आप हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, आने वाले अपडेट्स के लिए भी कर सकते हैं और इसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में, मित्रों के साथ में। So thank you so much, bye bye.